This is R K Shukla, ex faculty of Allen as well as Aakash Institute Kota. बच्चों, जैसा कि हमने बात किया था, आज से हम लोग test series plus NCERT review start करने वाले हैं, जिसका एक टेस्ट अभी हो चुका है और एनसीईआरटी रिव्यू का ये पहला क्लास है। ठीक है, और जैसा कि मैंने आपको बताया था, ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे ये क्लास रहेगा पर वीक, और संडे में सेम टॉपिक का टेस्ट रहेगा। बट इसमें एक छोटा सा चेंज है, इस संडे को दीपावली रहेगी और ऑब्वियसली आप लोग अपने घर पर जाएंगे तो दीपावली के सेलिब्रेशन में आप लोग बिजी रहेंगे, तो इस हफ्ते का जो टेस्ट रहेगा वो संडे के बजाय वेडनेसडे में रहेगा, अगले वेडनेसडे में रहेगा, इस बात को याद रखना। बाकी टाइम टेबल आप लोगों को मिल चुका है, और जिन बच्चों को टाइम टेबल अभी नहीं मिला है तो इसका ठीक बैक वाला जो, जो वीडियो है उस <clears throat> उसमें आप देख सकते हो, और डिस्क्रिप्शन में भी टाइम टेबल आपको मिल जाएगा। हाँ, अभी जो हम बात करेंगे चीजों को समराइज वे में बात करेंगे, डिटेल में जाकर बात फिलहाल हम लोग नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि डिटेल में बात करने का तो अभी टाइम नहीं है। लेकिन अगर किसी बच्चे को किसी भी टॉपिक को, कंसर्निंग टॉपिक को डिटेल में देखने की जरूरत है तो डिस्क्रिप्शन में डिटेल वीडियो का लिंक भी आपको मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप देख सकते हो। और जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था कि neetvinayak नाम से हमारा यूट्यूब चैनल है और इसी नाम से हमारा, इसी नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल भी है। तो ये सभी जितना भी वीडियो रहेगा उसका pdf आपको चैनल के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और neetvinayak टेलीग्राम चैनल में भी मिल जाएगा। ठीक है, तो अभी अगले तीन क्लास में हम पूरे एनिमल किंगडम को समराइज करेंगे, पूरे एनिमल किंगडम को हम समझने का प्रयास करेंगे और बहुत सारे टिप्स मैं आपको दूंगा जिनसे आपको चीजों को समझने में, याद करने में आसानी रहेगी। हाँ, यहां पर केवल उतना ही हम डिस्कस करेंगे जितना डिस्कस करने की जरूरत, जितना डिस्कस करने की जरूरत हमें एनसीईआरटी को समझने के लिए। ठीक है, अब एक बात याद रखना, कुछ एक टॉपिक ऐसे हैं जैसे मैं आपको बताता हूं, एनिमल किंगडम, इवोल्यूशन, ठीक है, reproductive health, human health and disease, ये कुछ टॉपिक ऐसे हैं कि अगर एनसीईआरटी को हम लाइन बाय लाइन इनमें तैयार करते हैं तो निश्चित रूप से हमें बहुत सारी दिक्कतें आएंगी और आपको याद करने में दिक्कत होगा। तो इन टॉपिक के पैटर्न को थोड़ा सा मॉडिफाई करके हम तैयार करते हैं, लेकिन तैयार हम एनसीईआरटी ही करेंगे। पूरा लेक्चर आप देख लोगे तो आपको ये बात समझ में आएगी, तो याद रखना। अभी सबसे पहले हम बात कर रहे हैं बेसिक्स ऑफ एनिमल किंगडम, और इसमें बहुत सारे लर्निंग टिप्स का मैं इस्तेमाल करने वाला हूं जिनसे चीजों को याद करना आपको आसान होगा। ठीक है, और अगर इसमें अभी हफ्ते में तीन दिन आपका क्लास है, ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे। अगर आपका रिस्पॉन्स पॉजिटिव रहता है तो ये आपका क्लास फ्राइडे, मतलब Friday means Monday to Friday भी जा सकता है। अगले एक हफ्ते मैं देखूंगा क्या आपका रिस्पॉन्स रहता है, अकॉर्डिंग हम अकॉर्डिंगली हम लोग आगे बढ़ेंगे। सो, हाँ, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। चलिए हम लोग बात करते हैं एनिमल किंगडम में, और इसमें सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, तो देखो अभी हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, अच्छी तरह से याद रखना, test series and NCERT review, इसके बारे में हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। तो जैसा आपको मालूम है कि बिल्कुल जीरो लेवल से हम लोग बात करते हैं और फाइलम का नाम याद करने के लिए कुछ एक फॉर्मूला का हम इस्तेमाल करते हैं, और इन फॉर्मूला के बारे में हम बात कर रहे हैं। पीसीसी पाम ईएचसी हमारा बहुत पुराना फॉर्मूला है जिसका हम इस्तेमाल करते हैं आ, फाइलम का नाम याद करने में। Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata and Chordata. ठीक है, जो इनका डिटेल वीडियो है उसका लिंक यहां पर भी दिया हुआ है, अगर आप चाहें तो यहां से कॉपी कर लें और उसको यूट्यूब पर जाकर अप्लाई करें। बाकी डिस्क्रिप्शन में भी ये आपको मिल जाएगा जहां से कि आप इसका सीधा सीधा इस्तेमाल कर पाओगे। फिर कॉर्डेटा का, कॉर्डेटा के क्लास को याद करने के लिए हम दूसरा फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं, यूसीसी परम। Urochordata, Cephalochordata, Cyclostomata, Pisces, Amphibia, Reptilia, Aves और मैमेलिया। इन नामों को यही याद करने की हमें जरूरत है। अगर हम यही याद कर लेंगे तो आगे हमें जाकर, क्योंकि इनकी एनिमल किंगडम को याद करने के लिए इन चीजों को सीक्वेंसली हमें याद करने की जरूरत होती है, तो इन चीजों को हम लोग निश्चित रूप से यही याद कर लें। फिर इसके बाद ये कुछ कैरेक्टर हैं जो पूरे एनिमल किंगडम में आते हैं। एनसीईआरटी में कुल मिलाकर इन्हीं कैरेक्टर का जिक्र है, जिसको हमने चार कैटेगरी में बांटा हुआ है: general character, physiological character, reproductive character और सबसे बाद में स्पेसिफिक कैरेक्टर। जनरल कैरेक्टर में आपको याद रखना habitat, habitat, symmetry, segmentation, body form, body organisation level, body cavity और coelom, germ layer and locomotion. Physiology character में digestion, excretion, respiration, circulation and sensory organ. ठीक है, फिर हम बात करते हैं रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर। इसमें type of animal, type of reproduction, type of fertilization, type of development and name of larva. इसमें नेम ऑफ लार्वा ये कैरेक्टर कुछ एक फाइलम में नहीं है, अदरवाइज ये सारे कैरेक्टर हैं। अदर कैरेक्टर में स्पेसिफिक कैरेक्टर और एग्जाम्पल, इनका स्पेसिफिक कैरेक्टर और एग्जाम्पल का जो हम जिक्र करेंगे हम अगले लेक्चर में करेंगे। अभी फिलहाल रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर तक हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हैबिट एंड हैबिटेट, उसको हमने पांच कैटेगरी में एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग कैटेगराइज किया। एक्सक्लूसिवली मरीन, मतलब वो एनिमल जिनमें लगभग सारे के सारे एनिमल कहाँ रहते हैं, मरीन वाटर में, सी वाटर में। All the about all the animal are found in marine water and three phylum are there, Ctenophora, Echinodermata and Hemichordata. अगर मैं मरीन की बात करूं, मतलब अधिकांश एनिमल मरीन वाटर में, लेकिन काफी सारे एनिमल फ्रेश वाटर में, देन पॉरीफेरा एंड कॉन्ड्रिक्थीज और कार्टिलेजिनस फिश। अगर मैं बात करता हूं marine plus fresh water means aquatic, then Coelenterata and Osteichthyes. ठीक है, फिर उसके बाद हमने बात किया टेरेस्ट्रियल एंड एक्वेटिक, इसमें Annelida as well as Mollusca. ठीक है, उसके बाद एंडोपैरासाइट में Platyhelminthes as well as Aschelminthes and aquatic terrestrial, मतलब ऑल में आर्थ्रोपोडा एंड कॉर्डेटा। तो बेटा ये पहला कैरेक्टर यहाँ कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद उसके बाद हम दूसरे कैरेक्टर का डिस्कशन करेंगे, सिमेट्री। मैं बार बार आपको बता रहा हूं कि यहां पर केवल समराइज वे में हम बात कर रहे हैं। अगर आपको डिटेल में डिस्कस करना है जिसमें रेडियल सिमेट्री और ये बायलेटरल सिमेट्री का डेफिनेशन भी आपको मिलेगा, तो इसका डिटेल वीडियो हमारा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो इसमें पहला कैटेगरी एसिमेट्रिकल, और उसमें क्या आता है, अगर मैं एसिमेट्रिकल की बात करता हूं तो याद रखना पी, पी फॉर पॉरीफेरा। अब यहां पर हमारे फॉर्मूलाज का हम इस्तेमाल करेंगे, तो पीसीसी पाम ईएचसी आपको याद करना है। रेडियल सिमेट्री में कौन आ जाएगा, सीसी मतलब Coelenterata as well as Ctenophora. और बायलेटरल सिमेट्री में पाम एच सी इकाइनोडर्मेटा को हमने छोड़ दिया है, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Hemichordata और कॉर्डेटा। और अगर हम बात करते हैं ड्यूअल सिमेट्री, तो इकाइनोडर्मेटा अकेला एग्जाम्पल है जिसके बाइपिनेरिया लार्वा में बायलेटरल सिमेट्री होती है, एडल्ट में कैसी होती है, रेडियल सिमेट्री होती है। फिर उसके बाद हम बात करेंगे सेगमेंटेशन के बारे में। तो सेगमेंटेशन में केवल एक पॉइंट आपको याद रखना है, एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा, ये तीनों जो फाइलम है इनमें सेगमेंटेशन कैसा है, true as well as metameric segmentation. अगर आप बात करोगे फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीज के सेस्टोडा क्लास के टेप बॉम एनिमल में, तो इसमें फॉल्स और सूडो सेगमेंटेशन है, बाकी सभी एनिमल कैसे हैं, अनसेगमेंटेड। अगर इन सभी का डेफिनेशन आपको देखना है तो डिटेल वीडियो में जाकर आप देखोगे, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, फिर उसके बाद हमने बात किया बॉडी कैविटी और सीलोम। अब बॉडी कैविटी और सीलोम किसके बारे में बात करते हैं, space in between body wall and alimentary canal which is lined by mesoderm at both side is called as coelom. अगर स्पेस है लेकिन मेसोडर्म से लाइन नहीं है तो वो क्या कहलाता है, स्यूडोसील।
ठीक है, लेकिन उसके पहले हम बात कर रहे हैं बॉडी ऑर्गेनाइजेशन लेवल के बारे में। तो याद रखना पॉरीफेरा में कैसा है सेल्यूलर, सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा में कैसा हो जाएगा टिश्यू लेवल, प्लेटीहेलमिन्थीस ऑर्गन लेवल और एस्केहेलमिन्थीस से लेकर कॉर्डेटा तक ऑर्गन सिस्टम लेवल। इन सभी का डिटेल डिस्कशन आपको डिटेल वीडियो में मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ, यहाँ उप-, ऊपर भी इसका लिंक दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में जाकर सीधे सीधे आप उसको ओपन कर सकते हो। ठीक है, फिर हमने बात किया किसके बारे में, बॉडी कैविटी। ठीक है, बॉडी कैविटी देखो, एलिमेंट्री कैनाल और बॉडी वॉल के बीच का स्पेस अगर मेसोडर्मल लाइनिंग से लाइंड है तो क्या कहलाता है, ट्रू सीलोम। अगर मेसोडर्मल लाइनिंग नहीं है तो सीडोसील, और अगर स्पेस ही नहीं है तो क्या कहलाता है, एसीलोमेट। इन सब का डिटेल भी आपको, आ, डिटेल वीडियो में मिल जाएगा। अब याद रखना PCCT, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, all these are acoelomate. ठीक है, फिर Aschelminthes only one phyla which has pseudocoelom, and Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, all these are true coelomate animal. बहुत ही आसान तरीका मैं आपको याद करने का बता रहा हूं। फिर हमने बात किया बॉडी फॉर्म के बारे में, तो बेटा फाइलम पॉरीफेरा का एनिमल क्या कहलाता है, स्पॉन्जेस। फाइलम सिलेंट्रेटा के एनिमल को हम क्या कहते हैं, polyp and medusa. Phylum Ctenophora का animal commonly called as comb jelly. Phylum Platyhelminthes animal are commonly called as flatworm. And phylum Aschelminthes, round worm. Phylum Annelida, segmented worm. You have to keep in your brain. क्या कहलाता है ये, सेगमेंटेड वॉर्म। ठीक है, फिर phylum Arthropoda, body is categorized into head, thorax and abdomen. Mollusca में soft body animal surrounded by calcareous shell. Echinodermata का एनिमल क्या कहलाता है, starfish. Hemichordates are commonly called as tongue worm and chordata are categorized into head, neck, thorax and abdomen. ये सभी का डिस्कशन एनसीईआरटी में है, बस हमारा लिखने का तरीका ऐसा है जो आसानी से आपको याद हो जाएगा। जर्म लेयर का बात करेंगे तो याद रखना diploblastic means which have only ectoderm as well as endoderm and mesoderm is absent, are found in Porifera, Coelenterata, Ctenophora और प्लेटीहेलमिन्थीस से कॉर्डेटा तक ट्रिप्लोब्लास्टिक है, means all three germ layer are found. These are ectoderm, mesoderm as well as endoderm. ये तीनों लेयर यहाँ पर है। फिर हमने बात किया लोकोमोटरी ऑर्गन, तो इसमें जो खास बात आपको याद रखना है कि पीपीए, पॉरीफेरा, प्लेटीहेलमिन्थीस और एस्केहेलमिन्थीस, इन तीनों में लोकोमोटरी एब्सेंट। और अगर तीनों में से एक चुनना पड़ जाए तो आप कौन सा चुनोगे, पॉरीफेरा। सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा में टेंटिकल है, एनिलिडा में सीटी एंड पैरापोडिया, आर्थ्रोपोडा में जॉइंटेड लेग, मोलस्का में फुट, इकाइनोडर्मेटा में tube feet as well as Chordata में लेग एंड फिन।
ठीक है, फिर उसके बाद हम बात करेंगे किसके बारे में, फिर बेटा यहाँ पर पहुंचकर अब उसके बाद हम बात करेंगे डाइजेशन के बारे में। डाइजेशन अगर सेल के अंदर होता है, digestion within cell is called as intracellular digestion, while digestion outside to cell is called as extracellular digestion. तो याद रखना, अगर सेल के अंदर डाइजेशन होगा तो इंट्रासेलुलर डाइजेशन और सेल के बाहर डाइजेशन होगा तो एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन। तो याद रखना पॉरीफेरा में केवल इंट्रासेलुलर है, सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा की अगर हम बात करेंगे तो एक्स्ट्रा सेलुलर प्लस इंट्रासेलुलर, इस बात को अच्छी तरह से याद रखना, ठीक है। और बाकी सभी फाइला में एक्स्ट्रा सेलुलर ओनली। तो बच्चों अब एक दो बातें यहाँ आपको समझना है जो आपको समझ लेना चाहिए। एक दो बातें हैं यहाँ पे जो आपके लिए समझने की है। देखो एक दो बातें याद रखना, अभी इस समय आपको केवल समराइज फॉर्म में चीजों को पढ़ने की जरूरत है। मैं इस समय सजेस्ट करूँगा कि बहुत डिटेल में आप ना जाएँ, क्योंकि जिन टॉपिक पर क्वेश्चन आते हैं, जिन पॉइंट पर क्वेश्चन आते हैं, वो सारे पॉइंट मैं आपके साथ यहाँ डिस्कस कर रहा हूँ। डिटेल की जरूरत समझने के लिए होती है। और यहाँ जिस, जिस पैटर्न का हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, आपको याद करना बहुत आसान होगा और क्वेश्चन इसके बाहर नहीं जाएगा, ये मेरी गारंटी है, क्योंकि biology में एनसीईआरटी के बाहर जाता ही नहीं और एनसीईआरटी पूरा हम लोग यहाँ कवर करने जा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे में मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि डिटेल में जाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है और बिल्कुल भी डिटेल में ना जाएँ, ठीक है। फिर थोड़ा सा बात करेंगे एलिमेंट्री कैनाल के बारे में। तो देखो alimentary canal PCC, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, alimentary canal absent है। प्लेटीहेलमिन्थीस में इनकम्प्लीट एलिमेंट्री कैनाल में फाउंड और एस्केहेलमिन्थीस से लेकर कॉर्डेटा तक कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल पाई जाती है। इस बात को बच्चों अच्छी तरह से याद रखना। फिर हम बात करेंगे एक्सक्रीटरी ऑर्गन। तो याद रखना animal without excretory organ PCCE, Porifera, Coelenterata, Ctenophora and Echinodermata. Echinodermata में भी एक्सक्रीटरी ऑर्गन नहीं पाया जाता। प्लेटीहेलमिन्थीस फ्लेम सेल और प्रोटोनेफ्रिडिया, एस्केहेलमिन्थीस रेनेट सेल और H shape single cell, phylum Annelida nephridia, phylum Arthropoda Malpighian tubule. और बहुत सारा डिटेल है इसमें, बट हम केवल एनसीईआरटी की बात कर रहे हैं तो उससे आगे हम नहीं जा रहे हैं। फाइलम मोलस्का में ऑर्गन ऑफ बोजानस और kidney and gill, Hemichordata proboscis gland और single glomerulus and uh, as far as question of chordata is there, uh, kidney is only one excretory organ in, uh, most of chordate. You have to keep in your brain. फिर हमने बात किया रेस्पिरेटरी ऑर्गन। तो याद रखना animal without specific respiratory system और respiration with general body PCC PAAE, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes.
एनिलिडा और इकाइनोडर्मेटा, इनमें कोई भी स्पेसिफिक रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं पाया जाता। मतलब रेस्पिरेशन कैसे होता है? जनरल बॉडी सरफेस से। अगर एनिलिडा की बात करेंगे तो एनसीईआरटी ने इसमें मॉइस्ट क्यूटिकल लिखा हुआ है, जो वास्तव में, जो वास्तव में क्या है, वास्तव में जनरल बॉडी सरफेस। आर्थ्रोपोडा में बात करेंगे तो इंसेक्टा में ट्रेकियल सिस्टम है और मॉइस्ट आर्थ्रोपोड, ठीक, जो वास्तव में क्रस्टेशियन है, उसमें क्या है, गिल है। गिल के अलावा एपीपोडाइट भी है, लेकिन जब एनसीईआरटी ने नहीं पूछा है तो हम क्यों टेंशन। फिर उसके बाद पाइसिस में गिल है, लेकिन याद रखना पाइसिस के अलावा यूरोकॉर्डेटा, सेफेलोकॉर्डेटा और साइक्लोस्टोमेटा में भी गिल है और एम्फीबिया के लार्वा में भी गिल है। अगर मैं लंग्स की बात करूं, लंग्स से रेस्पिरेशन क्या कहलाता है, पल्मोनरी, गिल से रेस्पिरेशन ब्रैंकियल। अगर मैं लंग की बात करता हूं तो आराम, Amphibia, Reptilia, Aves and Mammalia. NCERT ने इसको क्या लिखा है, लार्ज वैस्कुलराइज बैग। और अगर स्किन की बात करें, स्किन से रेस्पिरेशन क्या कहलाता है, क्यूटेनियस और integument. It is found in Amphibia only in Chordata. ठीक है, फिर बात करेंगे type of, type of circulation के बारे में बात करेंगे। तो याद रखना P C C P A, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, L Aschelminthes, circulation absent. Annelida और कॉर्डेटा इन दोनों में कैसा है, क्लोज टाइप। और आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा इनमें ओपन टाइप है। उसमें भी याद रखना मोलस्का के सिफेलोपोडा क्लास में क्लोज है, जबकि कॉर्डेट का जो पहला कैटेगरी है यूरोकॉर्डेटा, उसमें कैसा है, ओपन टाइप का है। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में यहाँ सेट करके रखना। फिर बात करेंगे नर्वस सिस्टम के बारे में। तो याद रखना नर्वस सिस्टम का जिक्र एनसीईआरटी ने केवल एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा और मोलस्का में किया है, तो हम लोग भी यही जिक्र करेंगे। ठीक है, तो याद रखना एनसीईआरटी में दो ही बातों का जिक्र है। देखो, एक तो इसमें ब्रेन के जैसा स्ट्रक्चर है जो एनिलिडा में फेरिंग्स के चारों तरफ बनता है, आर्थ्रोपोडा में इसोफेगस के चारों तरफ बनता है। ठीक है, और ये टू पेयर गैंग्लिया से बनता है। फेरिंग्स के ऊपर जो गैंग्लिया है वो क्या कहलाएगा, सुप्राफेरिंजियल गैंग्लिया और cerebral ganglia. In case of Arthropoda this is called as supraesophageal ganglia. और उसके नीचे के साइड में है सब फेरिंजियल गैंग्लिया। और in case of Arthropoda it is called as sub oesophageal ganglia. और इनको जोड़ने वाला स्ट्रक्चर लेटरल नर्व, और इन तीनों से मिलकर बनता है नर्व रिंग और ब्रेन, जिससे नर्व कॉर्ड का ओरिजिन होता है, जो पेयर्ड है, सॉलिड है और वेंट्रल है। बस इतनी सी बात इसमें आपको याद रखना है। अगर सेंसरी ऑर्गन के बारे में बात करेंगे, अगर सेंसरी ऑर्गन के बारे में बात करेंगे तो याद रखना फाइलम आर्थ्रोपोडा में कंपाउंड आई है और स्टेटोसिस्ट फाइलम आर्थ्रोपोडा मोलस्का में बैलेंसिंग का कार्य करता है। मोलस्का में सेंसरी टेंटिकल है, स्टेटोसिस्ट है, और रेड्यूला द रेस्पिंग ऑर्गन है, एनालॉगस ऑफ टीथ है, ये बकल कैविटी में पाया जाता है और ये टीथ का एनालॉगस, ठीक है।
तो उसके बाद फिर हम बात करेंगे किसके बारे में, टाइप ऑफ एनिमल। तो याद रखना पीसीसीपी, पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और प्लेटीहेलमिन्थेस हर्माफ्रोडाइट और बाइसेक्सुअल और मोनोसियस, ठीक है, याद रखना। उसके अलावा एनिलिडा, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद यहाँ पे याद रखना, उसके बाद एस्केहेलमिन्थेस, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, एकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा और कॉर्डेटा में यूनिसेक्सुअल या डायोसियस है, सेपरेट सेक्स है। केवल एनिलिडा में बीच में कैसा आ जाएगा, मोनोसियस और डायोसियस, या तो मोनोसियस है या डायोसियस। मोनोसियस का मतलब क्या हुआ, सेक्स सेपरेट। मोनोसियस का मतलब कॉमन सेक्स, मतलब एक ही एनिमल में टेस्टिस भी है और ओवरी भी है। डायोसियस का मतलब क्या है, सेक्स सेपरेट। एनसीईआरटी ने उसको लिखा है सेपरेट सेक्स, मतलब male and female is found, ठीक है। फिर उसके बाद टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन याद रखना, पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा एंड प्लेटीहेलमिन्थेस में एसेक्सुअल एंड सेक्सुअल दोनों होता है, बाकी सभी में केवल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। और याद रखना पॉरीफेरा में asexual reproduction by fragmentation, budding and gemmule formation, ठीक है। अब उसके बाद टाइप ऑफ फर्टिलाइजेशन बात करते हैं, तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन किसमें, टीनोफोरा, एनिलिडा, एकाइनोडर्मेटा और हेमिकॉर्डेटा। इंटरनल फर्टिलाइजेशन किसमें, पॉरीफेरा, एस्केहेलमिन्थेस, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा। और एक्सटर्नल एंड इंटरनल दोनों सिलेंट्रेटा, प्लेटीहेलमिन्थेस और मोलस्का। याद कैसे करोगे, याद इसको कैसे करोगे, देखो पहले वाला छोड़ देना, इसका फॉर्मूला याद रखना, कैप सीपीएम, सीपीएम की टोपी, कैप किसके लिए है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन के लिए। सीपीएम कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्स किसके लिए है, एक्सटर्नल और इंटरनल बोथ के लिए। और इस लिस्ट से जो बाहर रह जाएगा वो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, ठीक है। फिर टाइप ऑफ डेवलपमेंट, इसमें केवल ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वाला याद रखना है, बाकी सभी में इनडायरेक्ट हो जाएगा। इसका फॉर्मूला याद रखना C two A three, Coelenterata Chordata C two हो जाएगा और ए थ्री में एस्काहेलमिन्थेस, एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा, ठीक है। फिर हमने बात किया नेम ऑफ लार्वा, तो याद रखना आर्थ्रोपोडा में कैटरपिलर, एनिलिडा और मोलस्का में ट्रोकोफोर, इकाइनोडर्मेटा में बाइपिनेरिया, हेमिकॉर्डेटा में टॉर्नेरिया, साइक्लोस्टोमेटा में एमोसिटी, एम्फीबिया में ट्राइपोल एंड एक्सोलोटल लार्वा। बच्चों याद रखना बेसिक्स में कुल मिलाकर इतनी सी ही बातें हमें डिस्कस करना था जिनको हमने डिस्कस कर लिया है। अगर सही ढंग से आप समझ सको, देखो ध्यान से देखना, अगर ये कैरेक्टर आप याद कर लेते हो, जिसको याद करने में बहुत ज्यादा टाइम आपको नहीं लगेगा। करना क्या है, ये जितने चार्ट हैं इनको दो दो तीन तीन बार लिखकर देखना है, आपको याद हो जाएगा। तो आप ये मानकर चलो कि लगभग एनिमल किंगडम आपका तैयार हो जाएगा।
अब थोड़ा सा बात अगले दो क्लास में हम बात करेंगे, इसका कल भी आपका क्लास रहेगा और परसों भी रहेगा। ये दो दिन इसलिए रहेगा कि संडे को दीपावली है तो ऑब्वियसली आप लोग देख नहीं पाएंगे, तो कल और परसों दोनों दिन क्लास रहेगा। दीपावली के दिन और दीपावली और उसके दो दिन बाद, मतलब गोवर्धन वाली पूजा जब आप करते हो दोज तक ये हमारा ऑफ रहेगा। ये तीन दिन हमारा क्लास नहीं रहेगा। हालांकि एक छोटा मोटा टेस्ट इस बीच में मैं डालूंगा, आप चाहें तो उसे कर लें, चाहे तो बाद में कर। कुल मिलाकर इस तरह से हमें तैयारी करना है, बहुत छोटा सा वीडियो, और इसी तरह से पूरा सिलेबस हम तैयार करने वाले हैं। और यकीन मानिए बहुत पहले, मतलब अभी नवंबर चल रहा है, तो ज्यादा से ज्यादा चार या पांच महीने, बहुत हुआ तो मार्च तक सारा सिलेबस हम लोग खत्म कर देंगे। हर संडे में आपका टेस्ट होगा, लेकिन इस संडे का टेस्ट कब होगा? इस संडे का टेस्ट होगा वेडनेसडे में, क्योंकि संडे को दीपावली है। ठीक है, तो अगर अभी भी आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है और ईमानदारी से आप ये सारे वीडियो को फॉलो करते हो तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी, ये मेरा दावा है। Got it my point? तो अभी सब कुछ आपके आपके हाथ में। 360 by 316 biology you can get, still you may be at zero level. Got it my point? अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। Okay, all the best.